प्रेंट्स कैसे हैं आप लोग बने रहे हैं हमारी चैनल पर और देखते रहे हैं हमारी वीडियो तो देखे अभी समय के चार सारी चार होने को चला है और मुवसम इतना अच्छा सुहानक यह हुए है कि मैं आपको बता नहीं सकती हवा इतनी तेज चल रही है अंधर के समान चल रहे हैं और अच्छा लग रहा है कुछ दीर फेले तो इतनी गडमी थी उब्स की मैं आपको बताने ही सकती हूं लेकिन अब जो है इतना अच्छा फिल्म हसुस हो रहा है वा के कारन सरय इन व्यूद्श को दिखाती हैं तो आप लोग मेरे वीडियों पर बने रहें और मैं आपको सुहाना मौसम को दिखाता हूँ और आप देख सकते हैं आसमान में जो है कि विजली कड़क रही है हवाद चल रही है और यह सब देख करके मुझे प्रेंज बहुत ही खुशी और अच्छा मसू सो रहा है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि यह मौसम आ आगे आपको लेकर चल तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यह पीड का हडा हडा जो रंग है वो बहुत ही देखने में सुहाना लगता है और अच्छा लगड़ा है और उपर से जो इसकी मतलब ही लेने की जो हवाद चल रही है और इसे जो जूम रही है वो भी हमें पर और आपको अपने च्छत की लोकेशन से दिखा रही हूं कि मतलब हवा किस तरह से चल रही है आप देख सकते इस वीडियो में और थोड़ी बहुत कपड़े भी दिखाए देंगे क्योंकि हमने इस पर कपड़ा सुखाने के लिए डाला था तो देखे इधर भी आपको कि इतना अच्छा कलर इस पेड़ का लग रहा है अभी देखिए उतना साफ लाइट नहीं आ रहा है इस पर लेकिन क्योंकि मौसम ही ऐसा किये हुए लगता है कि दिन के उजालों में भी मतलब कि मौसम देखने को मिल जाएगा प्रेंस आप देख सकते हैं कितना धुआ धार मतलब कि पुरा धूल उड़ रही है हوا भी चल रही है पेड़ पोधे भी जुम रहे हैं इतना अच्छा लग रहा है मौसम और आपको आसमान का रंग भी मैं दिखा देती हूँ कि आसमान का रंग क्या है किस तरह से लगड़ा है देखने में लगता है दीन में भी अभी रा कितनी अच्छी तरह से जूम रही है लेकिन हम लोग को ऐसा मौसम मिलता नहीं है लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि कितना मस्त लग रहा है पेड़ पौदें भी जूम रहे हैं आपको जूमता हुआ दिखाई दे रहा है तो छलिए बारिश फोना ही होना है और मौसम को वी ठंडा करना ही है तो देखिए किस तरह से और देखिए एक दो-दो बुंद पानी है कि चपकने लगा है तो जोड के बारिश आप ही सकती है फ्रेल्स तो आप देख निखें रहा है और मैं आपको back camera से भी दिखाती हूँ कि अभी का मोसम कैसा है और क्या है तो आप देखी रहे हैं friends की अभी का मोसम क्या है और कितना अच्छा लगड़ा है देखे फ्रेंस हम नीचे अपने छट पर से नीचे आ गए हैं वो तो मैंने आपको उपर का लोकेशन दिखाया और मैं नीचे आ गई हूँ मैं अपने दरवाजे पर खड़ा हूँ और आपको दिखाती हूँ बैग केमरे से की बाहर का लोकेशन क्या है और हवा की रूख क्या है हवा कैसे चल रही है उस सब मैं आपको दिखाती हूँ तो आप मेरे वीडियो पर बने रहे हैं तो आप देख सके हैं मैं आपको दिखा यहां पर देखिए उपर से ज्यादा तो यह नीचे ही मैं आई हूं तो दिखाई दे रहा है जैसे कि और पूरे अंधार हो गया रात होने को चला है इस तरह का मौसम कर दिया है लेकिन देखिए तो साफ दिखाई देगा ही देखिए फिर पोधे का हालत क्या हो चुका है कि इ पानी भी पानी की छीटे भी आ रही है क्योंकि अब बारी से जो की सुरू हो चुकी है और पानी भी पढ़ रहे हैं तो चलिए मैं आपको इसी तरह से वीडियो पढ़ हमेशा अभी कंटिन्यू रखती हूं ताकि आप बारी से और हवा अंधर पानी सब कुछ देख सकते है क्योंकि भाई आज का मौसम जो इतना सुहाना किये हुए है वो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है वो मौसम देख करके और मेरा दिल भी खुस हो चुका है क्योंकि अभी इतनी गड़मी थी कि इसकी इस मौसम के वज़ा से आप मुझे इतनी मेरे दिल को सुकून मिला है तसलिम मिली है कि मुझे अच्छा फिल महसू सोड़ा है तो आप देख सकते हैं कि पेर पौधे कि इतना अच्छा से जूम रहे हैं हाँ लोग दर्वाजे पर बैठे हुए हैं और हवा खा रहे है क्योंकि हभा जो चल रही है कि हुए आप देखिरहें मुझे बहुत अच्छा लग दर्वाजे पर बैठे हुए है तो देखिए हैं देखिए फ्रेंस यह जो है पपगला हवा है पगला की तरह चल रहा बोडा गया है मोड़ा भूल किrail हवा ही तेज से कि इसको कुछ कोई पर किणा बैठे हुए हैं होके चलते कर गण में बहुत काफी। इतना अच्छा मौसम किया हुआ है सुहाना की इस पे मुझे एक पुड़ाने मॉडल गाना धर्वेंदर जी का याद आ गया है फ्रेंट्स तो वो एक गाना गाये थे सातिया नहीं जाना की दिल ना लगे ये मौसम है सुहाना की दिल ना लगे सातिया मैंने माना की दिल ना लगे तो चली फ्रेंट्स ये गाना मैंने आपको इस मौसम के नाम पड़ आपको सुनाई है तो प्लीज आप मुझे इस कमेंट में लिक करके बताइए गा कि मेरा गाना आपको कैसा लगा जो धरमेंदरी जी का मतलब गाया हुआ उनको उनका एक्टिंग किया हुआ था तो एक्टिंग तो मैंने नहीं किया है आपको मेरा वीडियो पसंद परता है तो प्लीज लायक करें कमेन्ट करें और सेईर करें आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करना चैनल को न भूलें ताकि मैं आपके लिए अच्छा अच्छा वीडियो ला सकू तो आप लोग मेरे वीडियो पर बने रहे हैं और फिर मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तब के लिए बाबाई